अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं Arif Khatri. दोस्तों आज मेरे दस हज़ार सब्सक्राइब हो गए यूट्यूब पर दोस्तों, तो मैं सभी का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। तो आज मैं बना रहा हूं काजू कतली। जी हाँ दोस्तों, सिंपल और आसान तरीके से घर पे बनाएंगे, बहुत सिंपल तरीके से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने दो कटोरी इस तरह से काजू ले लिए, काजू टुकड़ी लिए और एक कटोरी शक्कर और आधा कटोरी पानी ले लिया है। काजू को मैंने आधा घंटे पहले अच्छे से फ्रिज में रख के ठंडा कर लिया है। अब इस चिल्ड काजू को हम एक मिक्सी जार के अंदर ऐड करेंगे। हमें थोड़ी थोड़ी करके डालना है और इसका एक पाउडर बना लेंगे। देखिए इस तरह से तो पल्स मोड पे चलाना है, एक दो सेकंड के लिए चलाना है, फिर बंद कर देना, फिर चलाना बंद कर देना। बस इसी तरह से सारी सारे काजू को हम पाउडर बना लेंगे। देखिए मैं एक बोल में डाल देता हूँ और मैं आपको चेक करा देता हूँ। इस तरह से इसका एक पाउडर बना ले। इस तरह से सारा का मैंने बाकी भी पीस लिए है। अब इसके बाद मैंने एक पेन गरम करके पेन के अंदर शक्कर और पानी डाल देता हूँ। अब अच्छे से हम शक्कर को मेल्ट होने देंगे, चलाते रहेंगे। दो से तीन मिनट हो गए। देखिए मेरी शक्कर अच्छे से मेल्ट होगी और अच्छे से बॉयल भी आ गया है। बस इसी पॉइंट पर जो हमारी काजू का पाउडर था वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए इसे चलाते जाएंगे। इसे चलाते रहना दो से तीन मिनट तक। देखिए चार मिनट हो गए इस पॉइंट पर। अब इसके अंदर मैं एक चम्मच घी डाल दूंगा और फिर से एक डेढ़ मिनट के लिए इसे चला लेंगे। देखिए इसे टोटल चलाते हुए छः मिनट हो गए। बस इस पॉइंट पर इस तरह से हमारा मिक्सचर हो जाएगा। तो गैस की फ्लेम बंद करके इसे दस मिनट के लिए ठंडा कर लेंगे। फिर इस तरह से मैंने एक पॉलीथीन लिया, उसके अंदर मैंने घी लगा लिया है और हमारा मिक्सचर जब अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। हमारी पॉलीथीन के अंदर सारा मिक्सचर इस तरह से डाल लेंगे। देखिए इसी तरह से जब सारा मिक्सचर हमारी पॉलीथीन में चला जाएगा तो पॉलीथीन को बंद करके इस तरह से हम इसे मसल लेंगे। जिस तरह से हम आटा गूंथते हैं इस तरह से इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से नरम कर लेंगे। उसके बाद इसको इस तरह से फैला लेते हैं। पॉलीथीन के अंदर ही इस तरह से फैला लूंगा मैं और बेलन से इसे एक शेप देकर फिर ऊपर से इसकी पॉलीथीन कट कर लेंगे और उसके बाद इसके ऊपर से हम सिल्वर वरक लगा लेंगे। जी हाँ दोस्तों, चांदी का वरक इसके ऊपर लगा लेते हैं। अब मैं स्केल ले रहा हूँ और स्केल से इसे कट कर लेंगे। इस तरह से इसको कट करते जाना है। जो शेप में आपको पसंद हो उस शेप में कट कर ले। मैं डायमंड शेप में कट कर रहा हूँ। सारे पीस कट हो गए। अब एक से डेढ़ घंटे के लिए इसे रेस्ट देंगे, उसके बाद सर्व करेंगे। तो दोस्तों एकदम सिंपल और आसान रेसिपी तैयार हो गई है काजू कतली की। दोस्तों मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक करें और इसी रेसिपी के लिए मुझे फॉलो करें दोस्तों।